Hello everyone, good evening, नमस्कार। Agriculture Adda247 पर मैं मीनाक्षी राठी आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन में लगे होंगे। Slow and steady we will together win the race. ठीक है, धीरे धीरे चलेंगे और हम ज़रूर जीतेंगे, यही हमारी कोशिश भी रहेगी। ये आपकी जो सीरीज़ है ये FCI AG 3 Technical के लिए चलाई है, जिसमें हम यहाँ पर कवर करते हैं एलिमेंट्री entomology, राइट। तो आज के क्लास में क्या है खास जानेंगे थोड़ी सी देर के बाद। तो सबसे पहले तो हमारे साथ जो भी नए लोग जुड़ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। Be the first one to watch यार, बाद में तो दुनिया देखती है, है ना। And of course I talk about your batches. Batches आपके जो है, इफ माई बोर्ड वर्क्स, ये भी बिल्कुल आप लोगों जैसा है, मैम की बिल्कुल भी बात नहीं सुनता है, है ना, जैसे आप लोग नहीं सुनते हैं। चलिए कोई बात नहीं, मुझे बच्चे हैंडल करने आते हैं, इसको भी हैंडल कर ही लेंगे धीरे धीरे, है ना। तो आप सभी लोग जानते हैं आपका एफसीआई का पेड बैच स्टार्ट हो चुका है, जहां आप लोगों की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं प्री और मेंस की। बाद में और बैचेस भी रिलीज होते रहेंगे, डोंट वरी। एंड अगर आपको लगता है कि भैया मेरी प्री की तैयारी है, मुझे मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश सब आता है, तो आप केवल मेंस का बैच भी ले सकते हैं, जिसमें केवल मेंस जो सब्जेक्ट रहेंगे आपके, जैसे कि जूलॉजी है, बॉटनी है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, एग्रीकल्चर है, उसकी क्लासेस लेंगी तो आप केवल मेंस का बैच भी ले सकते हैं। ठीक है, तो उसके लिए आपका जो है ऑफर प्राइस क्या है, 2200 जो है आपका ऑफर प्राइस रहेगा। अगर आप कोड का यूज़ करते हैं which is Y448, ठीक है, Y448 का जो है आपको यूज़ करना है बैच में एनरोल करते वक्त, और इसके साथ आपको मिलेगा 77% का डिस्काउंट, यानी कि केवल 33% के ही पैसे देने पड़ेंगे आप सभी लोगों को। और आज देखिए मेरी पीपीटी बिल्कुल वेट नहीं कर रही है कि मैम थोड़ी बात कर ले बच्चों से, अपने आप ही ओपन हो जा रही है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। आप लोगों की क्लासिफिकेशन जो है कंप्लीट हो चुकी है। हम, अ, जो मेजर क्लासेस ऑर्डर्स थे इंसेक्ट के वो कवर कर चुकी हैं, फैमिलीज कवर कर चुके हैं, क्या-क्या उनके मेजर फीचर्स हैं, क्या उनके एग्जाम्पल्स हैं, उनके फोटोग्राफ्स के साथ हम बहुत अच्छे से क्लासिफिकेशन कर चुके हैं। अब मैम ने तो बहुत अच्छे से क्लासिफिकेशन करा दी है, लेकिन क्या आप लोगों ने इतने ही अच्छे से क्लासिफिकेशन याद की है? तो उसका टेस्ट जो है आज होने वाला है। ठीक है, तो आज हमारी जो है क्विज क्लास है, यानी कि आज पढ़ाई नहीं होगी, आज आप लोगों का टेस्ट होगा। ठीक है, तो आज आप लोगों की मेहनत का दिन है, आज आप लोगों को आंसर करना है। बहुत फ्री में क्लासेस देख ली है ना, बिल्कुल हाथ पांव छोड़ के, पेन छोड़ के बस मैम की सुन लेते हैं। तो आज आपको जो है क्विज में पार्टिसिपेट करना है। लेट्स सी आपको क्लासिफिकेशन कितनी याद है, ताकि हम सारी क्लासिफिकेशन को रिवाइज कर सकें, right. A very good evening ji, very good evening. Let's get started, करते हैं शुरुआत पहले क्वेश्चन से, right. Which insect order contains species that are important pest of domestic animals? Domestic animals यानी कि जैसे हम बफेलो होती है, गाय होती है, डॉग्स होते हैं जिनको हम पालते हैं, जो डोमेस्टिक होते हैं, उनके में जो है ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, पेस्ट है। तो ये कौन से ऑर्डर से जो है बिलोंग करते हैं? To which order does they belong? चलिए लेट्स डू इट। मैं पीछे करने जा रही हूँ, ये आगे होए जा रहा है, बताइए ऐसे कोई करता है क्या? मुझे लगता है पेन से बेटर ये फिंगर से चलता है। देखिए, hello Amit, is it your first class? कोई बात नहीं बच्चे, आंसर तो ऑफ कोर्स आप लोगों को मिलेंगे अपनी क्लास में ही, so don't worry about it, right. तो पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। आज मेरा बोर्ड थोड़ा सा धोखा दे रहा है, है ना। सो, आपका पहले आ, जो क्वेश्चन है उसका आंसर होगा सी, डिप्ट्रा। डिप्ट्रा। तो डिप्ट्रा ऑर्डर में कौन सी कौन सी फ्लाइज आती है जिन्होंने पहले क्लास लगाई है वो मुझे बताएं। डिप्ट्रा ऑर्डर में कौन सी कौन सी एग्जाम्पल्स आते हैं? आपकी जो फ्लाइज होती है वो डिप्ट्रा ऑर्डर में आती है, राइट। तो जो हाउस फ्लाई है जैसे ये डिप्ट्रा ऑर्डर में आती है, फ्रूट फ्लाइज डिप्ट्रा ऑर्डर में आती है, सॉ फ्लाई डिप्ट्रा ऑर्डर में आती है। तो ये फ्लाइज जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट पेस्ट है आपके डोमेस्टिक एनिमल्स का। तो ये आपका आंसर क्या रहेगा? डिप्ट्रा एंड फाइथेरिप्ट्रा, ठीक है। So C will be your answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर टू। एंड अमित, अगर आपकी पहली क्लास है तो आज जो है हमारी क्लासिफिकेशन की आखिरी क्लास है जिसमें हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं। बाकी अगर आपको इट्स लाइक कि आपको क्लासिफिकेशन पूरी पढ़नी है entomology की तो आप पिछली क्लासेस बिल्कुल देख सकते हैं, उसमें हमने पूरी क्लासिफिकेशन कवर की हुई है। इससे पहले हम मॉर्फोलॉजी पूरी कवर कर चुके हैं और आ, इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम क्रॉप्स के इंसेक्ट्स के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे, राइट। तो which insect order is most closely related to Diptera order? Diptera order यानी कि फ्लाइज वाला ऑर्डर अगेन, इससे सबसे क्लोजली रिलेटेड कौन सा ऑर्डर है? तो इससे सबसे क्लोजली रिलेटेड ऑर्डर है आपका हिमनोप्ट्रा, राइट।
ठीक है, तो हिमनोप्टेरा ऑर्डर, अ, जो है आपका, ये इसमें कौन-कौन आते हैं? आपकी हनी बीज जो है, वास्प जो है, ये हिमनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। ठीक है, मधुमक्खी है, ततैया है, ये हिमनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं और ये सबसे क्लोजली रिलेटेड हैं डिप्ट्रा ऑर्डर यानी कि फ्लाइज वाले ऑर्डर से, है ना। अपने मामे चाचे को ही पहले हम अपने, अ, रियल फैमिली के बाद उन्हीं को जो है इंपॉर्टेंस देते हैं। तो बेसिकली हिमनोप्टेरा जो है डिप्ट्रा का मामा चाचा कुछ लगता है, तो they are closely related orders, right. Then question number three, question number three comes with to which class of arthropods do lobsters and shrimps belong to? Lobsters और श्रिम्प्स किस क्लास से बिलोंग करते हैं? देखिए आर्थ्रोपोडा ऑर्डर में जो है तीन चौथाई जो पॉपुलेशन है, थ्री फोर्थ पॉपुलेशन जो है इंसेक्ट्स की पॉपुलेशन है, लेकिन वन फोर्थ किसी और की भी पॉपुलेशन है, राइट। तो उसमें जो है आपके ये आपके लॉबस्टर्स आते हैं, श्रिम्प्स आते हैं, स्पाइडर्स आते हैं, ये सब आते हैं। तो लॉबस्टर्स और श्रिम्प जो है ये किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं? अर्थो-, ऑर्थोप्टेरा के क्रस्टेशिया ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। किससे करते हैं? क्रस्टेशिया ऑर्डर से। क्रस्टेशिया जो आपका ऑर्डर है इसमें आपके लॉबस्टर्स और श्रिम्प्स जो है आते हैं। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number four, the order Hemiptera contains. Hemiptera order में कौन से कौन से ऑर्गेनिज्म इनमें से आते हैं? बैड ब-, बेड बग्स और स्टिंग बग्स, रोड्स और mantids, chewing and sucking lice, cricket and grasshoppers. तो हेमिप्टेरा ऑर्डर, देखिए हेमी से यानी कि मतलब आधा, है ना। तो हेमिप्टेरा ऑर्डर में क्या होगा, आधे जो विंग्स हैं ये आधे इलाइट्रा होते हैं, इलाइट्रा टाइप के होते हैं, हार्ड होते हैं, और आधे मेम्ब्रेनस होते हैं, इसीलिए इस ऑर्डर का नाम हेमिप्टेरा रखा गया है। और आपके बग्स जो है हेमिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। ठीक है, चाहे वो बेड बग है, चाहे वो स्टिंग बग है, ट्रू बग्स हैं, ये सभी आपके हेमिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। तो ये भी याद रखिएगा, हिमनोप्टेरा अलग ऑर्डर है, हेमिप्टेरा अलग ऑर्डर है। बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, हिमनोप्टेरा ऑर्डर में वास्प और जो है आपकी, अ, मधुमक्खी आएंगी, हेमिप्टेरा में आपके बग्स आएंगे। ठीक है, चलिए moving to another question, question number five, which order is not holometabolous? इनमें से कौन सा ऑर्डर है जो होलोमेटाबोलस नहीं है? होलोमेटाबोलस का क्या मतलब है? उसमें मेटामॉर्फोसिस होता है। ठीक है, तो ए, ए मेटाबोला जो होते हैं, ठीक है, फिर होलो मेटाबोला होते हैं। होलो मेटाबोला में मेटामॉर्फोसिस होता है, प्रेजेंट होता है। तो कौन से ऐसे हैं जिनमें मेटामॉर्फोसिस प्रेजेंट नहीं है, दे आर नॉट होलोमेटाबोलस। तो इसका एग्जाम्पल आपका स्फिनोप्ट्रा से आएगा, थाइसेनोप्ट्रा से आएगा, हिमनोप्ट्रा से आएगा या न्यूरोप्ट्रा से आएगा। So the answer is A, Sphenoptera, ठीक है। सिफिनोप्ट्रा जो ऑर्डर है इसमें मेटामॉर्फोसिस प्रेजेंट नहीं होता है, यानी कि इसके जो बेबीज हैं वो एडल्ट जैसे ही दिखाई देते हैं, ज़्यादा डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है, राइट। चलिए then question number six, which order is exclusively herbivorous? कौन सा ऑर्डर है जो एक्सक्लूसिवली हर्बीवोरस ऑर्डर है, यानी कि इस ऑर्डर की जितनी भी फैमिलीज हैं उन फैमिलीज में जितने भी मेंबर हैं, ठीक है, तो जितनी भी फैमिलीज हैं, जितनी भी उन फैमिलीज में आपके मेंबर्स हैं, इन सभी मेंबर्स जो है फाइटोफेगस हैं, क्रॉप पर फीड करते हैं, प्लांट पर फीड करते हैं। They are not non veg, वो नॉन वेज नहीं खाते हैं, कार्निवोरस नहीं है, फ्लेश पर नहीं फीड करते, दूसरे इंसेक्ट्स पर फीड नहीं करते हैं, ठीक है। शुद्ध शाकाहारी जो है ये पूरा ऑर्डर है, और ये ऑर्डर कौन सा है, ये आपका ऑर्डर है ट्राइकोप्ट्रा, ठीक है। तो ट्राइकोप्ट्रा ऑर्डर जो है आपका, बच्चे क्लासिफिकेशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, सो आई गेस हम पूरी क्लासिफिकेशन को ख़त्म करके आज क्विज कर रहे हैं, तो आप पुरानी क्लासेस देखिएगा, you will get all the explanation, right. Which order is exclusively herbivorous? सबसे एक्सक्लूसिवली हर्बीवोरस ऑर्डर है आपका ट्राइकोप्ट्रा। ट्राइकोप्ट्रा जो है आपका प्लांट फीडिंग ऑर्डर है, यानी कि इसमें कोई भी फैमिली ऐसी नहीं है जो कार्निवोरस हो, ठीक है। Which order is exclusively parasitic? कौन सा ऑर्डर है जो एक्सक्लूसिवली पैरासिटिक है? डिप्लूरा है, जोरेप्ट्रा है, फाइथेरेप्ट्रा है या डिप्ट्रा है? Which order is exclusively parasitic? Parasitic यानी कि जो दूसरों के पर जो है निर्भर होते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए, है ना, उनकी बॉडी के अंदर रहते हैं, एंडोपैरासाइट हो सकते हैं या फिर बाहर रहते हैं, एक्सोपैरासाइट हो सकते हैं, ठीक है। तो ये पैरासिटिक ऑर्गेनिजम्स हैं जो दूसरों को ये न्यूट्रिशन को चुरा कर अपना पेट भरते हैं, इनको पैरासिटिक कहते हैं। एग्जाम्पल क्या है इसका? एग्जाम्पल आपका डिप्ट्रा ऑर्डर है अगेन। तो डिप्ट्रा ऑर्डर जो है एक्सक्लूसिवली पैरासिटिक माना जाता है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, डिप्ट्रा ऑर्डर जो है एक्सक्लूसिवली पैरासिटिक है। और ये क्वेश्चन जो है आपका काफी बार एग्जाम्स में पूछा गया है। This question has been asked in the exams, तो एग्जाम्स में पूछा गया है, ठीक है। बाकी चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, Which arthropods have कैलिसिरियस, तो ये, ये होता क्या है ये और बता देते हैं। कैलिसिरेई, सॉरी कैलिसिरेई जो है कुछ अपेंडेजेस होती हैं जो हेड uh, पार्ट की तरफ होती हैं, है ना, अदर देन योर लेग्स कुछ अपेंडेजेस हैं जो हेड पार्ट की तरफ होती हैं, माउथ पार्ट की तरफ होती हैं, इन्हें जो है कैलिसरेई कहते हैं। तो ये किस में प्रेजेंट होता है? स्पाइडर्स, श्रिम्प्स, मेलिपिडिस और ऑल ऑफ द अबव। तो इसका आंसर क्या होगा? स्पाइडर्स। स्पाइडर्स में जो है ये अपेंडेजेस प्रेजेंट होती हैं। स्पाइडर्स सभी लोगों ने देखे होंगे अपने घरों में एटलीस्ट, है ना। तो स्पाइडर्स में जो है ये एक्स्ट्रा अपेंडेजेस प्रेजेंट होती हैं। मेलीपेडस क्या होता है? मेली का मतलब होता है बहुत सारी, पेडस का मतलब होता है पाँव। ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके बहुत सारे पाँव होते हैं, जैसे कि आपका कान खजूरा है, वो मेलिपेडिस में आते हैं, ठीक है। तो वो किस में आएंगे? मेलिपेडिस में आएंगे। So A will be your answer here which is spiders, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल ऑफ सिफेनोप्ट्रा। सिफेनोप्ट्रा में बच्चे आपकी फ्लीज आती हैं, नॉट फ्लाइज, फ्लीज, ठीक है। F L E A S, dog fleas, cat fleas, ऐसे करके कुछ आ, दो चार फेमस हैं इसमें। तो इसमें फ्लीज जो है आपकी सिफेनोप्ट्रा ऑर्डर में आती हैं। The order Orthoptera contains, Orthoptera order में कौन से कौन से ऑर्गेनिज्म आते हैं? Bed bugs and stink bugs, chewing and sucking lices, roaches and mantids, crickets and grasshoppers. तो हम सभी को पता है, हम सभी ने क्लासिफिकेशन में सबसे पहला ऑर्डर ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर पढ़ा है। इस ऑर्डर के एग्जाम्पल क्या है? क्रिकेट एंड ग्रास होपर्स, ठीक है। तो ग्रास होपर्स और क्रिकेट्स ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। पहले तो कॉकरोच को भी ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर में डाला गया था, लेकिन बाद में उन्हें लगा कि नहीं भाई कॉकरोच को हम इस ऑर्डर से हटा देते हैं और नया ऑर्डर बनाते हैं, ठीक है। तो अब कॉकरोच ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर में नहीं आता है। अगर किसी को ये पहले याद हो, पहले का बना हुआ, तो उसे इरेज कर दीजिए, उसे भूल जाइए, ठीक है। अब ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर में कौन-कौन आते हैं? ग्रास होपर्स आते हैं और क्रिकेट्स आते हैं, ठीक है। चलिए जी चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, which is question number 10। What is the difference between fleas and flies? तो ये हम आई गेस फोटोग्राफ्स के साथ करेंगे अमित, तो बेटर रहेगा। तो इसको हम कल कवर करते हैं विद फोटोग्राफ्स, ताकि आपको जो है बेटर अंडरस्टैंडिंग रहे। तो कल हम डिफरेंस करेंगे between the fleas and the flies, ठीक है। दे आर लाइक वैसे दोनों ही इंसेक्ट हैं of course, but minor differences होते हैं इनके बॉडी स्ट्रक्चर में, जो आपको विद डायग्राम हम कल दिखा देंगे। ओके, चलिए चलते हैं। Which order is exclusively hematophagous? Hematophagous यानी कि देखिए फाइटोफेगस का मतलब होता है जो प्लांट्स पर फीड करते हैं, उसी तरीके से हिमेटोफिडस फेगस होते हैं, यानी कि जो ब्लड पर फीड करते हैं, जैसे कि आपका मस्कीटो है, मस्कीटो आपका ब्लड सक करके ही जिंदा रहता है, दे आर हिमेटोफेगस, है ना। तो हिमेटोफेगस जो ऑर्डर है एक्सक्लूसिवली हिमेटोफेगस, यानी कि उस ऑर्डर के सभी मेंबर्स जो है ब्लड पर फीड करते हैं, तो वो कौन सा ऑर्डर है? वो आपका सिफेनोप्टेरा ऑर्डर ही आएगा, ठीक है। तो इसमें जो आपकी फ्लाइज, फ्लाइज नहीं सॉरी फ्लीज हैं, वो जनरली आपकी ब्लड फीडर्स हैं, यानी कि ब्लड पर फीड करती हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं, which order is hematophagous. Okay, ये तो हो चुका है हमारा। Moving to the next one, butterflies and moths. Butterflies and moths belong to what order? ये किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं? जो भी आप कलरफुल कलरफुल बटरफ्लाइज अपने आसपास देखते हैं और मोथ देखते हैं, देखिए बटरफ्लाई और मोथ में क्या डिफरेंस है, ये बहुत इजी है। बटरफ्लाइज जितनी भी कलरफुल दिखती है ना, रेड ब्लैक येलो, ये सब आपकी बटरफ्लाइज होती हैं। जो भी कलरलेस होती है, ब्राउन ब्राउन कलर की गंदी सी होती है, वो सब आपकी जो है मोथ होती हैं, ठीक है। तो मोथ और बटरफ्लाइज किस ऑर्डर से बिलोंग करती है? ये लैपिडोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करती है। इनके जो वॉर्म्स होते हैं, कीड़े होते हैं, अर्थवॉर्म जैसे से ही होते हैं, विदाउट लेग्स होते हैं, बट राइट। तो ये जो है लैपिडोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। और ये आई थिंक आप सभी लोगों को ऑलरेडी पता होगा कि बटरफ्लाइज और मोथ्स किस से बिलोंग करती हैं। चलिए तो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, विच इज क्वेश्चन नंबर 13, तेरहवां question. What is the identifying feature of insect in order Coleoptera? Coleoptera order में जो भी मेंबर्स हैं उसके, तो इसमें आइडेंटिफाइंग जो चीज़ है, यानी कि उसके फीचर्स जिससे आप ये आइडेंटिफाई करते हैं कि ये कोलियोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, तो इसका आइडेंटिफिकेशन मार्क क्या है? इसके विंग्स इलाइट्रा टाइप के होते हैं, हॉस्टेलेट माउथ पार्ट होते हैं, सरसाई प्रेजेंट होती है या फजोरियल लेग्स प्रेजेंट होती हैं। किन को देखकर आप ये पहचानेंगे कि ये इंसेक्ट तो कोलियोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है? कौन सा फीचर इनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है? Elytra, haustellar mouth part, cerci and fossorial legs, A, B, C या फिर D. So the answer is elytra. Yes, elytra type of mouth parts जो है, sorry elytra type of wings जो है वो ये दर्शाते हैं कि ये कोलियोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है। इलाइट्रा टाइप ऑफ विंग्स कौन से होते हैं? फोर विंग्स जो होते हैं, आगे के जो विंग्स होते हैं, ये हार्ड शेल में जो है कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी कि रविंद्रा, एक्चुअली कल मैंने इस पर सेशन तो लगाया था बच्चे, but I just read the comments और इसीलिए जो है हमारी टेक्निकल टीम उसको और रिसर्च कर रही है प्रॉपरली। अगर उन्हें लगेगा कि हाँ आपका जो है ये पूरा सही नोटिफिकेशन है तो जो है आपकी नोटिफिकेशन ज़रूर की जाएगी। तो नोटिफिकेशन मेरे पास भी आई है आई सी ए एम की, I S A M की, लेकिन उस पर हमारी जो टेक्निकल टीम है वो थोड़ी सी रिसर्च कर रही है what it is fake और नॉट। जैसे ही हमें पता चलेगा वी विल अपडेट यू, हम आपको जो है ज़रूर अपडेट करेंगे, ठीक है। अभी के लिए हमने उसको होल्ड पर ही डाल दिया है। कल सेशन लगाया था बट इसीलिए नहीं किया कि पहले रिसर्च करते हैं और फिर सही नॉलेज आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं, what is an identification mark हो गया। इलाइट्रा मैं बता रही थी आपको, फोर विंग्स जो है, आगे के जो विंग्स हैं वो हार्ड शेल में कन्वर्ट हो जाते हैं और ये उड़ने के काम नहीं आते। ये जो हिंड विंग होते हैं, जो पीछे वाले विंग्स होते हैं, उनको प्रोटेक्ट करने के काम आते हैं। तो ये इलाइट्रा विंग्स का जो है फंक्शन होता है। चलिए मूविंग टू क्वेश्चन नंबर 14, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 के। Name the order of the insect pictured. यहाँ पर देखिए ये आपको एक पिक्चर दिखाई दे रही है। इस पिक्चर में जो इंसेक्ट है इसका ऑर्डर कौन सा है? स्ट्रेप, स्ट्रेप्सिप्ट्रा है, डर्मेप्ट्रा है, फेजेमेटोडिया है या फिर ऑर्थोप्ट्रा है। Name the order of the insect picture. जो यहाँ पिक्चर में आपको इंसेक्ट दिख रहा है ये किस ऑर्डर से बिलोंग करता है? तो वैसे तो ऑलरेडी हम इस क्वेश्चन को कर चुके हैं, लेकिन क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है। पिक्चर में हमें क्या दिख रहा है? ग्रास होपर है, है ना। जिन लोगों ने ग्रास होपर भी नहीं देखा होगा उनका क्या कहना, मैं क्या ही बताऊंगी, लेकिन I hope सभी लोगों ने, 99% लोगों ने ग्रास होपर देखा होगा, है ना। तो ग्रास होपर किससे बिलोंग करता है? ऑर्थोप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करता है। तो आंसर क्या होगा? डी जो है आपका आंसर होगा। Then again coming to question number 15, question number 15 देखते हैं। Neuroptera includes which group of insect? Neuroptera जो ऑर्डर है उसमें कौन से कौन से इंसेक्ट्स आते हैं? एंट, एंट लियोन्स आती हैं, क्रिकेट्स आते हैं, सिकैड्स आते हैं या ड्रैगन फ्लाइज आते हैं। तो न्यूरोप्ट्रा ऑर्डर में कौन से कौन से जो ग्रुप ऑफ इंसेक्ट हैं वो काउंट होते हैं? तो एंट लियोन्स जो है आपकी न्यूरोप्ट्रा ऑर्डर में काउंट होती है। तो आंसर क्या होगा? ए जो है आपका आंसर होगा, राइट। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, नंबर सोलवा। Order Odonata comprise which group of insect? Odonata order में कौन से इंसेक्ट्स आते हैं? हनी बीज आती हैं, आंट्स आती हैं, डैमसन फ्लाई आती है, ड्रैगन फ्लाई आती है। ओडोंटा ऑर्डर में कौन से जो है इंसेक्ट्स काउंट होते हैं, उसके मेंबर्स हैं? Honey bee, ants, damsel fly और ड्रैगन फ्लाई। तो आंसर क्या होगा? ओडोंटा ऑर्डर में आपके जो है ड्रैगन फ्लाई आती हैं, right. Dragon flies are counted in order Odonata. इसके जो विंग्स होते हैं ये फोर विंग्स और हिंड विंग्स, दोनों ही विंग्स जो है मेम्ब्रेनस होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं, अच्छे से इनमें वेन्स दिखाई देती है। तो ये जो है ड्रैगन फ्लाई में, अ, जो प्रेजेंट है, है ना। तो आंसर क्या होगा? Dragon fly. तो क्या डेमसन फ्लाई जो है ओडोंटा ऑर्डर में आएगा? अब देखते हैं ऑडियंस पोल कहाँ जाएगा, ठीक है। डैमसन फ्लाई बताइए अ, अ, आपके ओडोंटा ऑर्डर में आएगा या नहीं आएगा? चलो, Nandini is saying, uh, C plus D. और कोई? यस, तो डैमसन फ्लाई भी जो है आपकी, अ, ड्रैगन फ्लाइज के साथ ही आता है, यानी कि ओडोंटा ऑर्डर में आता है। सो, जहाँ से मैंने क्वेश्चन उठाया था वहाँ पर आंसर डी दिया हुआ था, बट इसको करेक्ट कर लीजिए, इसको सी प्लस डी हमें करना पड़ेगा वैसे, या फिर आंसर होता बोथ सी प्लस डी तो बेटर होता एक ऑप्शन में। तो डेमसन फ्लाइज जो है आपकी ओडोंटा ऑर्डर से ही बिलोंग करती हैं, ठीक है। Damsel flies and dragon fly, classification पढ़ाते हुए मैं अक्सर इन दोनों का नाम साथ में ही लेती हूँ, अगर आपने नोटिस किया होगा तो उसी से आइडिया लग जाता है। तो damsel flies and dragon flies दोनों जो है ओडोंटा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं। So answer will be both B, uh, sorry C and D. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Question number 17, insect in which order have only two wings. ऐसा कौन सा ऑर्डर है जिसमें केवल दो विंग्स प्रेजेंट होते हैं? आप सभी को पता है हर इंसेक्ट में two pair of wings present होते हैं, यानी कि टोटल चार विंग्स प्रेजेंट होते हैं। लेकिन, अ, ऐसा कौन सा ऑर्डर है जिसमें केवल दो ही विंग्स प्रेजेंट होते हैं? हिमनोप्टेरा, ट्राइकोप्टेरा, हेमिप्टेरा और डिप्टेरा, ए बी सी या फिर डी। तो बहुत सिंपल सी बात है, डिप्टेरा ऑर्डर में दो ही विंग्स प्रेजेंट होते हैं, दो विंग्स इसके हाईली रिड्यूस्ड होते हैं और ये हाईली रिड्यूस्ड विंग्स को हम क्या कहते हैं?
हॉल्टर्स। क्या कहते हैं? हॉल्टर्स कहते हैं। और ये बैलेंसिंग के काम आते हैं, ठीक है। तो ये हाईली रिड्यूस होते हैं, तो इसमें बेसिकली जो फंक्शनल विंग है वो दो ही प्रेजेंट है। तो Diptera will be the answer, D will be your answer. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर। Which group of insects are in order Hemiptera? Hemiptera order में कौन से कौन से इंसेक्ट्स आएंगे? लीफ हॉपर्स आएंगे, स्टिंग बग्स आएंगे, मेंटेड्स आएंगे या सिकैड्स आएंगे? इन, uh, इन ग्रुप्स में से कौन से जो है हेमिप्टेरा ऑर्डर में काउंट होते हैं? तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, हेमिप्टेरा ऑर्डर में आपके स्टिंग बग्स काउंट होते हैं। स्टिंग बग्स, ट्रू बग्स, ये सभी जो हैं आपके यानी कि बग्स हेमिप्टेरा ऑर्डर में काउंट होते हैं। तो जहां बग दिखे वहां जो है हेमिप्टेरा ऑर्डर लगा देना आंख बंद करके, ठीक है। So answer will be B, B will be your answer. Active and passive voice, English में पढ़ा ही सकती हूँ मैं वैसे, है ना। Question number 19, silver fish belongs to which order? Actually okay, Thysanoptera order. तो सिल्वर फिश जो है थाइसेनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करती है। ट्रू या false? Silver fish Thysanoptera order से बिलोंग करती है, ट्रू और फॉल्स बताइए। सिल्वर फिश थाइसेनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करती है, ट्रू या फॉल्स? तो आंसर विल बी ट्रू। ये बिल्कुल सत्य घटना पर आधारित है। तो सिल्वर फिश जो है आपकी थाइसेनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करती है। और कौन है जो थाइसेनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है? Very famous personality, thrips. Thrips जो है आपके थाइसेनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं और हमारी क्रॉप्स में काफी नुकसान भी करते हैं, काफी देखे भी जाते हैं, राइट। तो थ्रिप्स जो है आपके थाइसेनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, राइट। चलिए question number 20, insect in order Dermaptera are commonly known as. Dermaptera order में कौन से इंसेक्ट आते हैं? ईयरविग्स आते हैं, कारपेंटर बी आती है, ट्विस्टेड विंग पैरासाइट्स आते हैं या टर्माइट्स आती हैं। तो आपके जो ये ईयरविग्स हैं इसमें जो है डर्मेप्टेरा ऑर्डर में काउंट होते हैं, ठीक है। Thank you so much Kamalkant. Dermaptera order में कौन से आते हैं? ईयरविग्स। ईयरविग्स आपके डर्मेप्टेरा ऑर्डर में काउंट होते हैं, ठीक है। चलिए तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर।
Order Hymenoptera, order Hymenoptera includes which group of insect? Hymenoptera में कौन से आते हैं? हिमनोप्टेरा में कौन से आते हैं? बीज, आंट्स, वास्प, तीनों ही जो है आपके हिमनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। आपकी मधुमक्खियां भी, चींटियां भी और ततैया यानी कि वास्प भी, तीनों जो है हिमनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। So the answer will be D. ठीक है, तो आंसर क्या होगा? डी होगा, राइट। चलिए next question, question number 21। Order Hymenoptera includes which group of insect? हो गया है ये हमारा। तो चलिए, तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। आज के लिए क्विज में इतना ही। काफी इजी क्विज थी, राइट? डायरेक्टली क्वेश्चंस थे आप लोगों के और इसी तरीके से डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, ये जो शुरू में थोड़ा सा था which is the exclusively herbicide, which is exclusively parasitic, इस तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। एंड, uh, ये इनमें गलतियां करने के चांसेस जो हैं थोड़े से ज़्यादा हो जाते हैं। अदरवाइज एग्जाम्पल वाइज तो पूछेंगे तो मुझे नहीं लगता कि आपने अब भी क्लासिफिकेशन में कुछ बाकी है, क्योंकि क्लासिफिकेशन हमने बहुत स्लोली एक एक ऑर्डर लेके किया है, एग्जाम्पल्स के साथ किया है, फोटोग्राफ्स के साथ किया है। सो I am assuming कि अब तो आप सभी लोगों को जो है याद हो गया होगा, राइट? यस नंदिनी, हाँ, maybe that spelling mistake I got, ठीक है, yes, right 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 right. तो थाइसेनोयूरा से आपकी सिल्वर फिश बिलोंग करती है और थाइसेनोप्ट्रा से जो है आपका थ्रिप्स बिलोंग करता है। So that was just misspelled और समथिंग लाइक दैट, तो उसको जो है करेक्ट कर लीजिएगा आप लोग। थाइसेनोयूरा से आपकी सिल्वर फिश बिलोंग करती है और थाइसेनोप्ट्रा से आपका थ्रिप्स बिलोंग करता है, थ्रिपिडी जिसकी फैमिली होती है, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास में इतना ही। क्लास को पसंद आया हो, लगा हो कि चलो थोड़ा बहुत लाइक वाइक कर देते हैं, मैम को थोड़ा अच्छा लगेगा तो लाइक कर देना, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लेना और अपने क्लासिफिकेशन को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए कुछ और क्वेश्चन ज़रूर प्रैक्टिस करना, क्योंकि क्लासिफिकेशन कुछ ऐसा सब्जेक्ट है जब कोई पढ़ाता है हमें, हमें ऐसा लगता है हमें आता है, राइट, लेकिन जब हम उसको छः महीने तक या एक महीने तक वापस नहीं खोलते तो हम सब साफ हो जाता है, सब भूल जाते हैं। So it happens with the classification, क्योंकि बहुत सारे scientific names, family names, order names होते हैं, तो इसको जो है रोज़ थोड़ा बहुत रिविजन में डालिए ताकि आपको ये बिल्कुल याद हो जाए एग्जाम तक, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन याद करने का केवल यही तरीका है कि आप सभी लोगों को इसका रिविजन टाइम टू टाइम करते रहना पड़ता है। चलिए चलते हैं एक बारी अड्डा के टूर पर और देखते हैं अड्डा के पास क्या है खास। तो राइम भी बन गई है, I can be the poet also. काफी सारे ऑप्शंस खुले हैं मेरे पास, राइट।
तो जैसे ही आप अपने गूगल पर टाइप करेंगे A double D A two four seven Adda twenty four seven, तो आपकी साइट ओपन हो जाती है, राइट। इस साइट में हमें कहाँ जाना है, हम एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं तो हमें यहाँ से चूज करना है एग्रीकल्चर और यहाँ करना है show me all the products of agriculture, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एग्रीकल्चर महापैक है, आपका I B P S S O का प्री एंड मेंस वाला है जो, अ, ब्लैक एंड येलो में है, जो व्हाइट एंड ब्लू है वो केवल मेंस के लिए है। एज पर योर चॉइस, जैसा आपको ठीक लगे कि मैम मुझे इसकी तैयारी करनी है, उसके अकॉर्डिंग आप बैचेस चूज कर सकते हैं। और I B P S S O you know बहुत ही वास्ट सिलेबस है, जितना जल्दी इसमें एनरोल करेंगे, जितना डीपली आप सब्जेक्ट्स को पढ़ेंगे, उतना ही बेटर आपका परफॉर्मेंस एग्जाम में रहेगा, राइट। उसी तरीके से आपका एफसीआई टेक्निकल का मेंस बैच अलग है, प्री एंड मेंस बैच अलग है। तो जैसा आपको लगता है, जैसी आपकी प्रिपरेशन है उसके अकॉर्डिंग जो है आप बैच, अ, में एनरोल कर सकते हैं। जैसे कि मुझे केवल मेंस में जाना है, मेंस में क्या-क्या है मुझे पता करना है, राइट। तो यहाँ पर जो है आपकी पूरी डिस्क्रिप्शन होती है, हाईलाइट्स होती है, क्या कुछ इसमें, अ, अवेलेबल है, कितनी सीट्स अवेलेबल है, कौन से कौन से सब्जेक्ट्स यहाँ पर कवर किए जा रहे हैं, ये सब कुछ यहाँ पर बताया जाता है, कौन कौन फैकल्टीज इसमें पढ़ा रही हैं, कितना उनका ईयर ऑफ एक्सपीरियंस है, सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होता है। तो अगर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पढ़ने के बाद लगे कि yes it's good one and I am looking for it, तो you can go for buy now. जैसे ही आप बाय नाउ पर क्लिक करेंगे आपकी विंडो पॉपअप होती है जिसमें आपको कोड डालना है। कोड आपको मैम का याद रहना चाहिए, विच इज वाई फोर फोर एट। चार प्लस चार आठ होते हैं। मैं बायोलॉजी टीचर हूँ, मतलब बायोलॉजी टीचर नहीं, entomology टीचर लगा लो, बट बेसिकली मेरी इलेवेंथ ट्वेल्थ जो है बायोलॉजी से है, है ना। लेकिन फिर भी इतनी मैथ्स तो मेरी भी वीक नहीं है कि चार प्लस चार आठ होते हैं। बाय द वे मैं जाट हूँ तो मेरे तो सोलह दूनी आठ भी होते हैं, तो क्या ही कहने। लेकिन अगर आप फोर प्लस फोर एट अगर कोड लगाते हैं, यानी कि वाई फोर फोर एट, तो इसका जहां आपको दस हज़ार प्राइस दिख रहा है वहां आपको केवल दो हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये जो है पे करने पड़ेंगे यूजिंग द कोड। चलिए, दैट्स ऑल फॉर टुडे। आज के लिए इतनी ही इन्फॉर्मेशन। फिर मिलेंगे अपनी अगली क्लास में कुछ और नई क्वेश्चंस के साथ, कुछ और नई इन्फॉर्मेशंस के साथ। बने रहिए तभी तक, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, जी लगा के पढ़ाई कीजिए, एंड सिलेक्शन तो हो ही जाएगा जब मेहनत करेंगे तो, ठीक है। तो go for your hard work and good night and take care of yourself.
रवि, आपका इसमें बच्चे जो रीजनिंग और क्वांट्स का रहेगा वो आपका बैंकिंग पैटर्न पर रहेगा, लेकिन पीओ से लेवल इजी रहेगा, तो पीओ लेवल का नहीं जाएगा, लेकिन बैंकिंग पैटर्न पर ही इसका जो है एग्जाम आता है। सो पीओ से नीचे लेवल लगा लीजिए आप, एसओ लेवल टाइप का जो है आपका रीजनिंग और ये मैथ्स का लेवल रहेगा, ठीक है। तो पीओ से तो हल्का रहेगा, don't worry, you will be able to do, आप आराम से कर पाएंगे। और इसमें जो आपका प्री और मेंस का बैच है, इसमें आपके जो बैंकिंग फैकल्टीज हैं वो ही आपकी क्लास लेंगे, ताकि वो उसी पैटर्न के अकॉर्डिंग आपको करवा सके। Okay, thank you and bye bye.